बच्चों, आज हम हमारा अध्याय पंद्रह नीलकंठ पढ़ रहे हैं। इसके दो भाग जो है वो हमने पढ़ लिए हैं। अभी हम पढ़ेंगे भाग तीन। उससे पहले देखते हैं कि भाग दो तक क्या था। नीलकंठ नाम का जो मोर है उसके बारे में लेखिका कहती है कि नीलकंठ जैसे पहले छोटा सा बच्चा लेके आई थी, फिर धीरे धीरे जैसे बड़ा होने लगा तो उसकी गर्दन नीली होने लगी, उसके पंख बड़े होने लग गए, पंखों में चंद्र जो है वो इंद्रधनुषी रंग के आने लगे और वो बहुत ही सुंदर लगने लगा। और लेखिका का जो चिड़ियाघर था, उस चिड़ियाघर में जितने भी जीव जंतु रहते थे उन सब का क्या बन गया था, सेनापति। कोई भी बदमाशी करता, गड़बड़ करता था, उनको सजा देता था। एक बार उसने क्या किया, खरगोश का बच्चा था, उसको चोंच से पकड़ के ऐसे लटका दिया और जब तक वह बुरी तरह से रोने नहीं लग गया, चीखने नहीं लगा, उसको छोड़ा ही नहीं। कई बार क्या होता था, जब वो चोंच से पकड़ता था तो उसका कर्णवेध संस्कार यानी कि कान में छेद तक हो जाता था। ये नहीं कि वो सजा ही देता था, बल्कि नीलकंठ उन सबसे बहुत ही प्रेम करता था। ये हमें पता चलता है उस घटना से जब एक सांप जो है उस जाली में आ जाता है और खरगोश के बच्चे को पकड़ लेता है, तो नीलकंठ को जो है उसकी चींची की हल्की आवाज़ जो है, दर्द भरी आवाज़ सुनाई दे जाती है और नीलकंठ तुरंत आता है। उसे लगता है कि मैं ऐसे चोंच से मारूंगा तो खरगोश को भी चोट लग सकती है, तो वो क्या करता है, समझदारी दिखाता है, दोनों पंजों से उस सांप के फन को पकड़ लेता है और फिर उसके बाद चोंच से उस पर प्रहार करता है। खरगोश का बच्चा छूट जाता है और सांप के वो क्या कर देता है, दो टुकड़े कर देता है। अब खरगोश जो है वो बेहोशी की हालत में था, तो नीलकंठ को उस पर तरस आया और उसने क्या किया, अपने पंखों की छाया करी, उसको अपने पंखों में लिया और उसको थोड़ी सी गर्मी दी ताकि वह ठीक हो जाए। और जो उसके साथ मोरनी लाई थी लेखिका, उसका नाम रखा था उन्होंने राधा। राधा भी जो है उसके साथ नृत्य करती थी। हालांकि राधा उसके जितनी सुंदर नहीं दिखती थी, लेकिन फिर भी उसका रूप जो है बहुत ही आकर्षक था और उसकी बहुत ही अच्छी दोस्त थी। अब आगे देखते हैं इस कहानी में क्या होता है। तब से यह नृत्य भंगिमा नित्य का क्रम बन गई। अब रोज रोज नीलकंठ जो है वो लेखिका आती थी जाली के पास, उसको देख करके पंख फैला लेता था और रोज ही नृत्य करने लगा। प्रायः मेरे साथ कोई ना कोई देशी विदेशी अतिथि भी पहुंच जाता था। अब लेखिका इतनी बड़ी थी तो वो बहुत ही प्रसिद्ध थी, तो लोग भी उनको जानते थे, तो उनके मित्र जो है वो कोई देश से कोई विदेश से इधर उधर से बड़े बड़े लोग आते रहते थे, तो वो भी क्या है कोई ना कोई उसके साथ उसके घर आ ही जाता था। और नीलकंठ की मुद्रा को अपने प्रति सम्मान पूर्वक समझकर विस्मयाभिभूत हो उठता था। जैसे ही वो जाली के पास आती थी, उनके मित्रों को, लेखिका को देख करके नीलकंठ फिर से पंख खोल करके नृत्य करने लगता था, तो बहुत ही सुंदर लगता था। विस्मयाभिभूत कहते हैं बच्चों आश्चर्य से भरा। अब वो जो उनके मित्र थे उनके लिए बहुत ही आश्चर्य का विषय। अब देखो नीलकंठ जो है ऐसे पंख खोल करके खड़ा हो जाता था, बहुत ही समझदार था। तो लेखिका कहती है कि ऐसा लगता था जैसे मेरे अतिथि आए हैं, उनका वह सम्मान कर रहा है। तो कई विदेशी महिलाओं ने उसे परफेक्ट जेंटलमैन की उपाधि दे डाली। परफेक्ट जेंटलमैन यानी उत्तम सज्जन, यानी कि पहले से ही वो इतना सभ्य और सज्जन है और उसमें भी परफेक्ट यानी बिल्कुल उत्तम। जिस नुकीली पैनी चोंच से वह भयंकर विषधर को खंड खंड कर सकता था। अब देखो वर्णन आया था ना, सांप को मारा था, विषधर कहते हैं सांप या जिसमें विष हो, क्योंकि उसने अपनी चोंच से उस सांप के दो टुकड़े कर दिए थे। उसी से मेरी हथेली पर रखे हुए भुने चने ऐसी कोमलता से हौले हौले उठाकर खाता था कि हंसी भी आती थी और विस्मय भी होता था। लेखिका कहती है कि जिस तीखी चोंच से उसने सांप के दो टुकड़े कर दिए, उसी चोंच से वह मेरे हाथ से जो है वो भुने हुए चने बिल्कुल एकदम सहजता के साथ धीरे धीरे, ताकि उसके हाथ पर कहीं लग नहीं जाए, बिल्कुल धीरे धीरे एकदम नज़ाकत के साथ उन दानों को उठाता था और खाता था। तब लेखिका कहती है कि यही वो नीलकंठ है जिसने सांप के टुकड़े कर दिए और यही वो है कितना मासूम है जो मेरे हाथ से एक एक दाना बहुत ही सहजता और सरलता से उठा रहा है ताकि मेरे हाथ में चोट नहीं आ जाए। तो लेखिका कहती है कि उसकी इस हरकत को देख करके हंसी भी आती थी और विस्मय भी होता था कि कहाँ ये मासूम और कहाँ उस दिन उसने खरगोश को बचाने के लिए रौद्र रूप धारण कर लिया था। आगे देखो, फलों के वृक्षों से अधिक उसे पुष्पित और पल्लवित वृक्ष भाते थे। अब उसे फल कम अच्छे लगते थे, लेकिन फूलों से भरे हुए और नए पत्तों से जो पेड़ भरा हुआ होता था वो उसे पसंद था। वसंत में जब आम के वृक्ष सुनहली मंजरियों से लद जाते थे, अशोक नए लाल पल्लवों से ढक जाता था, तब जाली घर में वह इतना अस्थिर हो उठता था कि उसे बाहर छोड़ देना पड़ता था। अब बाहर जो मंजरी आती है ना, आपने देखा होगा कोई भी फल वाला कोई भी पेड़ होता है, जैसे आपने नीम का पेड़ देखा होगा, निम्बोली लगने से पहले उसमें पीले पीले फूल आते हैं, उनमें बहुत अच्छी खुशबू आती है, तो उसे कहते हैं मंजरी। तो लेखिका कहती है कि जब आम लगने से पहले जब मंजरी उसमें लगती थी तो वो पेड़ जो है वो मंजरियों से लद जाते थे, तो नीलकंठ का मन जो है उस वक्त जाली में नहीं लगता था, उसका मन होता था कि मुझे उस वृक्ष तक जाने दो। नीलकंठ और राधा की सबसे प्रिय ऋतु तो वर्षा ही थी। अब आपको पता ही होगा मोर को सबसे ज्यादा बारिश ही अच्छी लगती है। मेघों के उमड़ आने से पहले ही वे हवा में उसकी सजल आहट पा लेते थे। सजल कहते हैं जल से युक्त, आहट यानी कि ध्वनि, यानी बारिश होने से पहले ही इन दोनों को महसूस हो जाता था कि अब बारिश होने वाली है। सजल यानी कि हवा जो थी उसमें हल्की सी जल से युक्त यानी कि हल्की नमी हो जाती है, जिससे इनको पहले ही पता चल जाता था। आहट यानी ध्वनि कि अब कहीं आसपास बारिश हो रही है और यहाँ भी अब बारिश होने वाली है, तो इन दोनों को पहले ही पता लग जाता था। और तब उनकी मंद केका की गूंज अनुगूंज तीव्र से तीव्रतर होती हुई मानो बूंदों के उतरने के लिए सोपान पंक्ति बनने लगती थी। सोपान पंक्ति कहते हैं सीढ़ी की श्रृंखला। अब ये देखो कितना सुंदर वर्णन हुआ, इस लाइन को ध्यान से पढ़ो बच्चों कि जैसे ही उन्हें पता लगता कि बारिश होने वाली है तो उनकी जो ध्वनि है, मोर को तो आपने बोलते हुए सुना होगा, मैं आओ मैं आओ करके बोलते हैं, तो मोर की जो वो ध्वनि थी वह जो है बहुत ही तीव्र होने लगती थी। लेखिका कहती है कि उनकी जो गूंज है, उन दोनों की आवाज़ें जो है वो ऐसे तेज़ होती रहती थी, ऐसा लगता था जैसे आसमान से जो बूंदें उतर रही हैं उनके लिए उनकी आवाज़ें क्या बना रही हैं, सीढ़ी, ताकि बूंदें उन सीढ़ियों के माध्यम से नीचे आ सके। तो इन दोनों की जो आवाज़ें हैं बहुत ही सुंदर लगती थी और ऐसा लगता जैसे बारिश का स्वागत कर रहे हों। आगे देखो, मेघ के गर्जन के ताल पर ही उसके तन में नृत्य का आरंभ होता। जैसे ही बादल गरजना शुरू करते थे तो उसका जो नृत्य था वह आरंभ हो जाता था और फिर मेघ जितना अधिक गरजता, बिजली जितनी अधिक चमकती, बूंदों की रिमझिमाहट जितनी तीव्र होती जाती, नीलकंठ के नृत्य का वेग उतना ही अधिक बढ़ता जाता। जैसे ही बादलों की गड़गड़ाहट होती थी, हवा तेज चलती, बिजली चमकती थी और बूंदों की जैसे झिरमिर झिरमिर बूंदें शुरू हो जाती हैं, तो वैसे वैसे नीलकंठ के नृत्य का वेग, जो नाचने की जो गति है वो भी बढ़ जाती थी। यानी कि बारिश से ये इतना प्रसन्न हो जाता है, बारिश इनको बहुत पसंद होती है, तो उसके आगमन की खुशी में यह जोर जोर से तेज गति से नाचने लगता था और उसकी केका का स्वर उतना ही मंद्र से मंद्रतर होता जाता। मंद्र कहते हैं तेज ध्वनि, यानी कि जैसे जैसे नृत्य करता था, बारिश आने का रहता था, तो वह इसकी गति, जो आवाज़ की ध्वनि जो है वो बहुत ही तेज हो रही थी, यानी कि इसका स्वर जो है वो और तीव्र यानी और तीखा होने लगता था। वर्षा के थम जाने पर वह दाहिने पंजे पर दाहिना पंख और बाएं पर बायां पंख फैलाकर सुखाता। जब बारिश चली जाती थी तब वह अपने पंखों को पूरा ऐसे इस पैर पर ये वाला पंख, इस पैर पर ये वाला पंख, इस तरह से फैलाता था और सुखाने की कोशिश करता था। कभी-कभी वे दोनों एक दूसरे के पंखों से टपकने वाली बूंदों को चोंच से पी पी कर पंखों का गीलापन दूर करते रहते। यानी कि राधा और नीलकंठ दोनों जो है एक दूसरे के पंखों पर जो पानी है उसको पी पी करके सुखाने की कोशिश करते थे। आगे देखो, इस आनंदोत्सव की रागिनी में बेमेल स्वर कैसे बज उठा, यह भी एक करुण कथा है। यानी कि इनका हंसता खेलता जीवन जो है वह खराब हो गया। कैसे खराब हो गया वह लेखिका बता रही है कि उसके पीछे एक करुण कहानी है। एक दिन मुझे किसी कार्य से नखास कोने से निकलना पड़ा और बड़े मियाँ ने पहले के समान कार को रोक लिया। नखास कोना कहते हैं जहाँ पशु पक्षियों का क्रय विक्रय होता है। बड़े मियाँ का जैसे भाग एक में वर्णन आया था, वह बेचता है इन पक्षियों को, जानवरों को ले लेता है शिकारियों से और फिर उस पर मुनाफा कमा करके लोगों को दे देता है। तो उस नखास कोने से जब वह निकली तो उसने देखा कि बड़े मियाँ ने फिर से उसकी कार को रोक लिया। इस बार किसी पिंजड़े की ओर नहीं देखूँगी। लेखिका पहले से सोच के गई थी इस बार मैं कोई भी पक्षी या जानवर नहीं लूँगी, चाहे वह कितना भी पीछा पड़े। यह संकल्प करके मैंने बड़े मियाँ की विरल दाढ़ी और सफ़ेद डोरे से कान में बंधी ऐनक को ही अपने ध्यान का केंद्र बनाया। अब वो कह रही है मैंने बड़े मियाँ के सामने नहीं देखा, उनके चश्मे की जो डोरी है मेरा ध्यान उधर ही था, यानी कि वह उनको बार बार अवॉइड करने की कोशिश कर रही थी कि मेरा ध्यान उस तरफ चला गया या मेरी नज़रें मिल गई तो वो मुझे कोई ना कोई जानवर पक्षी पकड़ा ही देगा, इस बार मैं किसी को भी नहीं लेना चाहती। पर बड़े मियाँ के पैरों के पास जो मोरनी पड़ी थी उसे अनदेखा करना कठिन था। अब उसने कहा कि मैंने उसकी ओर तो ध्यान नहीं दिया, लेकिन बड़े मियाँ के पैरों में जो है एक घायल मोरनी पड़ी थी तो उस तरफ मेरा ध्यान चला गया। मोरनी राधा के समान ही थी। उसके मूंज से बंधे दोनों पंजों की उंगलियाँ टूटकर इस प्रकार एकत्रित हो गई थी कि वह खड़ी ही नहीं हो सकती थी। यानी लोगों ने शिकार करने के लिए उसके पंजों को जो है डोरी से कस करके बाँध दिया, उसके जो पैरों की हड्डियाँ जो है वो मुड़ गई और टूट गई थी, तो उसके शरीर में इतनी भी ताकत नहीं रही कि वो उन पंजों पर भार झेल सके। बड़े मियाँ की भाषण मेल फिर दौड़ने लगी। अब बड़े मियाँ फिर शुरू हो गए। देखिए गुरुजी, कमबख्त चिड़ी मारने बेचारी का क्या हाल किया है, ऐसे कभी चिड़िया पकड़ी जाती है? आप न आई होती तो मैं उसी के सिर पर इसे पटक देता। अब उसको तो बेचना है, अब उसके आगे सिर्फ बातें ही बना रहा है। तो लेखिका जो है भावुक है, इसलिए बार बार लेखिका को क्या करता है, वह ऐसी बातें बना बना करके पक्षी बेचता रहता है। तो वह लेखिका को क्या कहता है कि देखो चिड़ी मार ने इसकी हालत क्या कर दी है, ऐसे कोई चिड़िया पकड़ता है भला, और अगर आप नहीं आती तो मैं उसी के सिर पर इसको दे देता, पर आपसे भी यह अधमरी मोरनी ले जाने को कैसे कहूँ। अधमरी यानी कि लगभग मरने की स्थिति में पहुँची हुई, अगर उसकी देखभाल ना की जाए तो वह मर भी सकती है। तो एक तरफ तो वो देना चाह रहा है और एक तरफ दूसरी बार क्या कह रहा है, आपसे अधमरी मोरनी ले जाने को कैसे कहूँ, कह रहा है लेकिन फिर भी कह रहा है कि मैं आपको कैसे कहूँ, यानी कि वह उसको बेचना चाहता है लेखिका को। सारांश यह है कि सात रुपए देकर मैं उसे अगली सीट पर रखवा कर घर ले आई। यानी कि बड़े मियाँ जब पीछे पड़ जाते हैं तो फिर वो दे के ही रहते हैं। फिर लेखिका ने सात रुपए दिए उस घायल मोरनी के और कार की अगली सीट पर उसे रख करके घर ले आई। और एक बार फिर मेरे पढ़ने लिखने का कमरा अस्पताल बना। जैसे नीलकंठ और राधा छोटी थी उनको रखा था, वैसे ही इस मोरनी को भी एक बार कमरे में ही रखा क्योंकि वो घायल थी।
पंजों की मरहम पट्टी और देखभाल करने पर वह महीने भर में अच्छी हो गई। लगातार उसके पैरों पर दवाई पट्टी करी तो एक महीने में वह ठीक हो गई। उंगलियां वैसी ही टेढ़ी मेढ़ी रही, परंतु वह ठूंठ जैसे पंजों पर डगमगाती हुई चलने लगी। हालांकि उसके पैर बिल्कुल सही तो नहीं हुए, फिर भी वह डगमगा करके चलने लग गई थी। तब उसे जाली घर में पहुंचाया गया। अब जो है उसको भी वहीं पहुंचाया गया जहां नीलकंठ और बाकी जानवर थे, और नाम रखा गया कुब्जा, क्योंकि वो टेढ़ी टेढ़ी चलती थी इसलिए उसका नाम क्या रखा लेखिका ने, कुब्जा। नाम के अनुरूप वह स्वभाव से भी कुब्जा ही प्रमाणित हुई। अब तक नीलकंठ और राधा साथ रहते थे। अब जो है लेखिका क्या कह रही है कि उस मोरनी का स्वभाव जो नाम ही नहीं, उसका स्वभाव भी जो कुब्जा के जैसा था। कुब्जा का एक वर्णन आता है बच्चों, आपने देखा होगा रामायण के अंदर केकई को भड़काने वाली जो कुब्जा थी उसका नाम था मंथरा, और उसने लड़ाई करवा दी। केकई से क्या करवाया, राम को चौदह वर्ष का वनवास दिलवा दिया, भरत को राज तिलक दिलवा दिया, भरत ने भी राजा बनना स्वीकार नहीं किया और केकई आखिर में रोती है, यानी कि उसकी बातों में आ जाती है। तो उसका स्वभाव जो था उसकी दासी का, केकई की दासी का, वह कुब्जा थी और उसका स्वभाव क्या था, बहुत ही कर्कश थी और लड़ाईखोर थी, एक दूसरे को भड़काना करना। तो उसने कहा कि जैसे वो थी बिल्कुल वैसे ही इसका नाम के अनुसार ही स्वभाव था, यानी वह झगड़ालू प्रवृत्ति की थी। अब कुब्जा उन्हें साथ देखते ही मारने दौड़ती थी। अब देखो नीलकंठ और राधा जो थे शुरू से अच्छे मित्र थे, बचपन से ही उनको साथ लाए, बहुत ही प्रेम से रहते थे। तो ये क्या करती थी, इन दोनों को जब भी साथ में देखती थी तो इसको बहुत ही गुस्सा आता था और वो क्या करती थी, वह उनको कुब्जा जो थी इन दोनों को मारने के लिए दौड़ती थी। चोंच से मार मार कर उसने राधा की कलंगी नोच डाली। राधा की जो कलंगी, ये जो है ना कलंगी बनी हुई है ऊपर, इसको भी उसने चोंच से नोच दिया। कठिनाई यह थी कि नीलकंठ उससे दूर भागता था और वह उसके साथ रहना चाहती थी। अब कुब्जा जो है नीलकंठ से दोस्ती करना चाहती थी, लेकिन नीलकंठ को उसका स्वभाव बिल्कुल भी पसंद नहीं था, वह झगड़ालू प्रवृत्ति की थी, तो नीलकंठ उससे दूर भागता था और वह उसके साथ रहना चाहती थी। न किसी जीव जंतु से उसकी मित्रता थी, न वह किसी को नीलकंठ के समीप आने देना चाहती थी। ना तो नीलकंठ की उससे बनती थी और ना ही वह नीलकंठ से किसी और को बात करने देती थी या किसी के पास आने नहीं देती थी। नीलकंठ को जो है वो उसने बिल्कुल अकेला कर दिया। जो भी नीलकंठ के पास आने की कोशिश करता तो उसको मारने के लिए दौड़ती थी। उसी बीच राधा ने दो अंडे दिए जिनको वह पंखों में छिपाए बैठी रहती थी। राधा ने उसी दौरान क्या हुआ, दो अंडे दिए थे। इन दो अंडों को हमेशा अपने पंखों में वह छुपा कर रखती थी क्योंकि कुब्जा से उसको बहुत ही डर लगता था।
पता चलते ही कुब्जा ने चोंच मार मार कर राधा को ढकेल दिया और फिर अंडे फोड़कर ठूंठ जैसे पैरों से सब और छितरा दिए, जैसा कि उसका स्वभाव था। उसने इसको चोंच से यहाँ से हटा दिया और राधा के जो अंडे थे दोनों, उनको पैरों से तोड़कर इधर उधर बिखेर दिया। यानी कि वह स्वभाव से बहुत ही खराब थी। उसके आने से लेखिका का जो छोटा हंसता खेलता चिड़ियाघर था, वहां पर अब खुशी बिल्कुल भी नहीं रही। सब इधर उधर उसने सब बिखेर दिया, सबकी दोस्ती जो है उसने खराब कर दी। नीलकंठ जो है उदास रहने लगा, राधा के बच्चे अंडे जो थे वो उसने फोड़ दिए, इससे भी झगड़ा करती थी, नीलकंठ के पास किसी को आने नहीं देती थी। इस तरह से वहाँ का जो वातावरण था वह पूरा ही खराब हो गया। इस कलह कोलाहल से और उससे भी अधिक राधा की दूरी से बेचारे नीलकंठ की प्रसन्नता का अंत हो गया। उसने नाचना, कूदना, उछलना, खुश रहना सब ही छोड़ दिया। कई बार वह जाली के घर से निकल भागा। एक बार कई दिन भूखा प्यासा आम की शाखाओं में छिपा बैठा रहा। उस क्लेश से बचने के लिए वह क्या भूखा प्यासा आम की शाखाओं में छुपा रहा, जहां से बहुत पुचकार कर मैंने उतारा। एक बार मेरी खिड़की के शेड पर छिपा रहा। अब वह कुब्जा से इतना परेशान था कि वह छुपता फिरने लगा। लेखिका ने कहा कि जब भूखा प्यासा आम की शाखाओं में बैठा था तो मैंने उसे कैसे भी करके प्यार से नीचे उतारा, तो फिर वहां से तो उतार दिया, लेकिन एक बार वह मेरी खिड़की का जो शेड बना हुआ था उसमें भी छिपा रहा। किसके डर से? कुब्जा के डर से। मेरे दाना देने जाने पर वह सदा की भांति पंखों का मंडलाकार बनाकर खड़ा हो जाता। जब लेखिका दाना देने जाती थी, जब उसको देख करके पंख एक बार वह फैला लेता था, पर उसकी चाल में थकावट और आंखों में एक शून्यता रहती थी। पहले की तरह वह खुश नहीं रहता था। अपनी अनुभवहीनता के कारण ही मैं आशा करती रही कि थोड़े दिन बाद सब में मेल हो जाएगा। अब उसको प्रकृति पता नहीं थी कि पक्षियों इनकी प्रकृति कैसी होती है, तो वो सोचती थी कोई बात नहीं, थोड़े दिन साथ रहेंगे तो आपस में दोस्ती हो जाएगी, क्लेश और कलह जो है ये खत्म हो जाएगा। तो उसको अनुभव नहीं था। तो लेखिका कहती है कि मेरी अनुभवहीनता के कारण ही मैं आशा करती रही कि सब में मेल हो जाएगा। अंत में तीन चार मास के उपरांत एक दिन सवेरे जाकर देखा कि नीलकंठ पूंछ पंख फैलाए धरती पर उसी प्रकार बैठा हुआ है जैसे खरगोश के बच्चों को पंखों में छिपाकर बैठता था। जैसे खरगोश खरगोश के बच्चों को वह उष्णता देता था पंखों में छुपाकर, वैसे ही वह एक बार क्या है जमीन पर अपने पंखों को फैला करके लेटा हुआ था। मेरे पुकारने पर भी उसके न उठने पर संदेह हुआ। अब लेखिका ने उसको आवाज लगाई लेकिन वह नहीं उठा, तो लेखिका को क्या संदेह हुआ कि नीलकंठ अब नहीं रहा।
आगे देखो, वास्तव में नीलकंठ मर गया था। क्यों का उत्तर तो अब तक नहीं मिल सका है। ना उसे कोई बीमारी हुई, ना उसके रंग बिरंगे फूलों के स्तबक जैसे शरीर पर किसी चोट का चिन्ह मिला। स्तबक यानी कि गुच्छा, उसके जो फूलों के गुच्छे जैसे पंख थे उस पर कहीं भी कोई भी चोट का निशान नहीं था। मैं अपने शाल में लपेट कर उसे संगम ले गई। जब गंगा की बीच धार में उसे प्रवाहित किया गया तब उसके पंखों की चंद्रिकाओं से बिंबित प्रतिबिंबित होकर गंगा का चौड़ा पाट एक विशाल मयूर के समान तरंगित हो उठा। जब उसका अंतिम संस्कार करने के लिए गंगा में लेके गई तो ऐसे लगा गंगा की आकृति जो है बिल्कुल ऐसे मयूराकृति जैसी हो गई है, यानी कि उसके पंखों से गंगा भी चमकने लगी। नीलकंठ के न रहने पर राधा तो निश्चेष्ट सी कई दिन कोने में बैठी रही, यानी कि उसको सदमा हो गया, उसको नीलकंठ दिखा नहीं तो बिल्कुल एकदम जैसे उसको कोई होश नहीं, ना खाना अच्छा लगता, ना वह नाचती, ना इधर उधर जाती थी, तो वह बिल्कुल उदास जो थी एक कोने में बैठी रही। आगे देखो, वह कई बार भागकर लौट आया था, अतः वह प्रतीक्षा के भाव से द्वार पर दृष्टि लगाए रहती थी। उसको ऐसा लगा जैसे कई बार वह भाग जाता था ना, जाली छोड़ कर, जाली के ऊपर से कूद कर चला जाता था, फिर वापस आ भी जाता था, तो उसे लगा वो कहीं चला गया है, तो वह उसके इंतजार में ही बैठी रहती थी। उसे लगता था कि वह अब आएगा, पर कुब्जा ने कोलाहल के साथ खोज ढूंढ आरंभ की। अब कुब्जा भी जो है वो भी नीलकंठ को ढूंढ रही थी। अब उसने क्या है, कुब्जा ने कोलाहल मचा रखा था कि कैसे करके नीलकंठ को मैं ढूंढ के लाऊं। खोज के क्रम में वह प्राय जाली का दरवाजा खुलते ही बाहर निकल आती थी और आम, अशोक, कचनार आदि की शाखाओं में नीलकंठ को ढूंढती रहती थी। अब ये कुब्जा जो है ये भी उसको ढूंढ रही है, ये भी गुस्से में इधर उधर भाग रही है कि नीलकंठ पता नहीं कहाँ चला गया। एक दिन आम से उतरी ही थी कि कजली यानी कि लेखिका की जो कुत्ती थी, अल्सेशियन कुत्ती पाल रखी थी, कजली नाम की, सामने पड़ गई। स्वभाव के अनुसार उसने कजली पर भी चोंच से प्रहार किया। कुब्जा जो है स्वभाव से तो कुटिल थी, बहुत ही खराब थी, ये लड़ाईखोर थी, झगड़ालू थी, तो इसने क्या अपने स्वभाव के अनुसार उस कुत्ती पर भी चोंच से हमला किया। परिणामतः कजली के दो दांत उसकी गर्दन पर लग गए। अब कजली ने, कजली ने चला करके इस पर हमला नहीं किया, लेकिन जब कुब्जा ने उस पर चोंच मारी तो उसको क्रोध आया और उसने अपने मुंह से इसकी गर्दन जो है वो पकड़ ली और उसके दांत जो है उसकी गर्दन में गड़ गए। इस बार उसका कलह कोलाहल और द्वेष प्रेम भरा जीवन बचाया न जा सका। पिछली बार तो लेखिका ने कुब्जा को सेवा करके बचा लिया, लेकिन इस बार जो है उस कुत्ती ने जब उस पर हमला किया तो उसको नहीं बचा सके। परंतु इन तीन पक्षियों ने मुझे पक्षी प्रकृति की विभिन्नता का जो परिचय दिया है वह मेरे लिए विशेष महत्व रखता है। लेखिका कहती है कि पक्षियों का ऐसा स्वभाव जो है वो मैंने पहली बार ही देखा, जब उसने इन सबको आपस में इनका जो तरीका था, हंसना, बोलना, नाचना, उदास होना, गुस्सा करना, लड़ना, ये सब लेखिका के लिए बिल्कुल नया अनुभव था। उसने कहा मेरे लिए बहुत ही महत्व रखता है। कुब्जा मर गई, नीलकंठ जो है वो भी मर गया, अब कौन बचा? एक राधा। राधा अब प्रतीक्षा में ही दुकेली है। दुकेली कहते हैं जिसके साथ कोई दूसरा भी हो। अब उसे लगता है, एक आशा है कि नीलकंठ अभी आएगा, अभी आएगा, तो वह खुद को अकेली समझती ही नहीं, उसकी प्रतीक्षा कर रही है कि नीलकंठ आएगा, मैं अकेली नहीं हूँ। आषाढ़ में जब आकाश मेघाच्छन्न हो जाता है तब वह कभी ऊंचे झूले पर और कभी अशोक की डाल पर अपनी केका को तीव्रतर करके नीलकंठ को बुलाती रहती है। यानी कि राधा जो है वह नीलकंठ का अभी भी इंतजार कर रही है, उसे लगता है कि नीलकंठ आएगा। तो बच्चों, इसके साथ ही हमारा जो अध्याय है उसके तीनों भागों में हमारा ये अध्याय पूरा हो चुका है। अगले जो वीडियो है उसमें हम करेंगे अभ्यास प्रश्न। तब तक के लिए आपसे विदा लेती हूँ। धन्यवाद।